Hi friends, आज हम ये Meditation करेंगे और इसमें हम उस इंसान को अपने मैसेज भेजेंगे एक telepathy के थ्रू ही, जिसको हम कुछ कहना चाहते हैं बट जाके फिजिकली नहीं कह सकते। Okay, mind to mind messages travel होते हैं, राइट। अब दिक्कत कहाँ पे आती है और कहाँ कहाँ पे ये काम करेगा Meditation, वो बता देती हूँ। ये Meditation आप जैसे जॉब में हैं, आपके बॉस के साथ अगर कुछ इश्यूज चल रहे हैं और आप क्लियरली अपनी बातें नहीं रख पा रहे हैं, ड्यू टू पोजीशन की वजह से भी होता है, थोड़ा डर होता है चीज़ों का, और क्योंकि मैनेजर है तो स्ट्रेट फॉरवर्ड हम अपनी बातें बोल नहीं पाते, राइट। वहाँ पे दूसरा स्पेसिफिक पर्सन के साथ अगर आप नो कॉन्टैक्ट में हैं, बातें नहीं हो रही हैं और तब आप अपने रिलेशनशिप को HEAL करना चाहते हैं, वहाँ पे ये बेसिकली रिलेशनशिप HEAL करने का Meditation है। इसलिए रिलेशनशिप सिर्फ एक ही जगह नहीं होता कि आपका स्पेसिफिक पर्सन के साथ है, रिलेशनशिप आपके पेरेंट्स के साथ मे बी मान लीजिए कि आप अपने पेरेंट्स को आप अपनी दिल की बात बता रहे हैं कि आप किन से शादी करना चाहते हैं और वहाँ पे आपके पेरेंट्स ऑब्जेक्ट कर रहे हैं, तो वहाँ पे भी रिश्तों में खटास आ जाती है। वहाँ पे रिश्तों को HEAL करना बहुत ज़रूरी है। तो ये जब हीलिंग आप सेंड करोगे, हीलिंग क्यों सेंड करना होता है? क्योंकि हम सब सोल्स हैं, एनर्जीज हैं। हम ऐसा नहीं है कि इसी जन्म में एक दूसरे से कनेक्टेड हैं, पता नहीं कितना जन्मों से हम कनेक्टेड हैं एक दूसरे के साथ, और उसी कनेक्शन की वजह से आज हमारे लिंक्स होते हैं। हम कहीं ना कहीं जाके टकरा जाते हैं एक दूसरे से, फिर सोचते हैं कि कभी सोचा भी नहीं था कि मुलाकात होगी, कि इनसे कैसे मिलन हो गया। ये सोच से नहीं है, ये है हमारे कर्मों से है, पीछे से चला आ रहा है काफ़ी टाइम से। सोल्स हमेशा हैं, सोल नेवर डाइज, राइट। तो ये सोल का कनेक्शन हमेशा से है, अभी से नहीं, कब से है हम खुद भी नहीं जानते। नाउ क्या होता है, कभी किस सोल ने किसको कब हर्ट कर दिया, कहाँ पे कुछ ऐसी नेगेटिविटी हमने एब्जॉर्ब कर ली जिसका इफेक्ट में भी आप आज झेल रहे हैं, राइट। तो उसी चीज़ को HEAL करने के लिए ये हर रिलेशनशिप में हम लेके चल रहे हैं। मान लीजिए कोई पर्सन है जिसके साथ अपना रिश्ता आप ठीक करना चाहते हैं, वो कोई भी हो सकता है, it is not only specific person या हस्बैंड वाइफ, आपके पेरेंट्स हो सकते हैं, आपके भाई बहन हो सकते हैं, आपके रिलेटिव्स हो सकते हैं, आपके नेबर्स हो सकते हैं, फ्रेंड्स हो सकते हैं, कोई ऐसा पर्सन जिसके साथ मान लीजिए बहुत बार ऐसा होता है कि आपने कुछ पैसे दिए हैं, ऑल राइट, और उधर से वो पैसे मिल नहीं रहे हैं, देने से मना हो जाता है, तो बहुत बड़ा एक बखेड़ा खड़ा हो जाता है, लोग कोर्ट केसेस तक चले जाते हैं। लेकिन अगर हम Meditation के थ्रू उन वाइब्रेशंस को HEAL कर दें तो मे बी शायद जब उसके दिल में आपके लिए पॉजिटिविटी जाग जाए तो वहाँ तक की नौबत ही ना पहुँचे, बहुत आसानी से चीज़ें आपस में ही सुलझ जाएं, सॉर्ट आउट हो जाएं। हम अगर चाहें तो चीज़ों को यहीं सॉर्ट आउट कर सकते हैं, बहुत हद तक उलझाने की ज़रूरत नहीं पड़ सकती हमें। ओके, सो ये छोटा सा एक्सप्लेनेशन है आप लोगों को telepathy स्टार्ट करने से पहले या ये Meditation स्टार्ट करने से पहले, जिसमें हम अपने रिलेशनशिप को HEAL करेंगे। आप सोच लीजिए किस इंसान के साथ आपको अपना रिलेशनशिप HEAL करना है। वो आपके स्पेसिफिक पर्सन भी हो सकते हैं, मे भी हो सकता है आप उनसे बातें नहीं कर रहे, बहुत टाइम से कॉल नहीं आ रहा है, आप उनके साथ भी HEAL करेंगे। इसको आप कंटिन्यूअस करते रहोगे। वाई? Because vibrations को भेजो, थॉट्स को भेजो। हीलिंग तुरंत नहीं हो जाती, कभी कभी इंस्टेंट आपको इसका रिजल्ट मिलेगा कि आप Meditation में थे, कॉल आ गया, राइट, और बातें होने लग गई सब कुछ। लेकिन फिर भी आप भेजते रहिए, क्योंकि कोई चीज़ अगर दिल में है तो उसको निकालने में टाइम लगता है। आप जितना पॉजिटिविटी भेजेंगे, जितना पॉजिटिविटी भेजेंगे भेजेंगे भेजेंगे, धीरे धीरे चीज़ें HEAL हो जाएंगे, रिलेशनशिप सुंदर हो जाएगा। ओके, सो अभी इस Meditation को हम लोग स्टार्ट करेंगे। ब्रीद इन ब्रीद आउट, गहरी लंबी सांसें अंदर लेंगे, रिलीज़ करेंगे, थॉट्स को एकाग्र करेंगे और फिर जैसे जैसे मैं गाइड करूंगी आपको Meditation में, आप अपनी आंखें बंद करके आराम से कहीं शांति में लेट जाइए, बैठ जाइए। आप मॉर्निंग में कर सकते हैं, नाइट में सोने से पहले ये Meditation कर सकते हैं। कितने दिन कंटिन्यूस करना है तो एटलीस्ट 21 डेज, नहीं तो इसको करते रहिए आप। ऑन एंड ऑफ भी कर सकते हैं, बीच में छोड़ के जब मन करे कि अभी मन कर रहा है कि I want to heal my relationship, मैं अपना रिश्ता बहुत मधुर बनाना चाहता हूँ, चाहती हूँ, उस टाइम आप Meditation ऑन करिए, ईयरफोन्स लगाइए, आराम से लेट जाइए, रिलैक्स कीजिए। आपकी थॉट में वो शक्ति है कि जिस तरह की फीलिंग आप अपनी थॉट के थ्रू सेंड करना चाहते हैं वो जाएगी। ओके, और हमारी फीलिंग्स अगर पॉजिटिव किसी के पास जाती है वो मरहम का काम करती है, राइट। और एक बार अगर आपके रिलेशनशिप्स HEAL हो गए तो सारी प्रॉब्लम आसानी से ख़त्म हो जाएगी। बल्कि पेरेंट्स को मनाने में जो लोग लगे हैं वो भी इसको ज़रूर करते रहें, क्योंकि आप अपने पेरेंट्स के साथ स्मूथ रिलेशनशिप में रहेंगे तभी वो आपको अंडरस्टैंड कर पाएंगे। तो अब ये Meditation स्टार्ट करते हैं एंड यस, आप लोग कहीं आराम से लेटिए या रिलैक्स होके बैठिए, बिल्कुल शांति से, इमोशंस को थोड़ा कंट्रोल में रखिए, एकदम सरेंडर करते हुए सब कुछ छोड़ दीजिए, जो भी दिमाग में ख्याल आ रहा है सब अभी छोड़ के बस एक जगह जो मैं बोल रही हूँ थोड़ी देर के लिए फोकस यहाँ पे, ये 5-10 मिनट्स का आपका Meditation है, फोकस यहीं पे रखिएगा। आइए शुरू करते हैं। Breathe in, breathe out, breathe in, breathe out. अपनी थॉट को, अपनी सोच को एक जगह लेके आइए। ध्यान अपने सांसों पे केंद्रित कीजिए। अपने शरीर को बिल्कुल हल्का छोड़िए। हथेलियों को ऊपर की तरफ रखिए, खुला हुआ रखिए।
अपने चेहरे की मांसपेशियों को बिल्कुल हल्का छोड़िए। अब ध्यान उस इंसान के चेहरे पर लगाइए जिसके साथ आप अपना रिश्ता सुधारना चाहते हैं। आप उनके चेहरे को बिल्कुल साफ देख पा रहे हैं। आप उनकी आंखों में देखते हुए उनको बस इतनी सी बात वाइब्रेशंस के थ्रू बोलिए कि आपसे कभी भी जाने में या अनजाने में उनकी फीलिंग्स को कोई ठेस लगी है तो आप उसके लिए उन्हें हीलिंग भेज रहे हैं। उनकी वजह से जो आपकी फीलिंग्स हर्ट हुई है, जो आपके दिल में चोट लगी है, जो आपके इमोशंस में दिक्कत आई है, उन सब के लिए आप उन्हें माफ़ करते हैं। आप खुद को भी HEAL कर रहे हैं, आप यही हीलिंग उनको भी भेज रहे हैं। आप उनके साथ आप आत्मा का वो रिश्ता साधना चाहते हैं जिसमें एक दूसरे के लिए कोई गिला शिकवा, कोई शिकायत नहीं है। अब आप उनको ये बताइए कि आप उनकी सोल की बहुत रिस्पेक्ट करते हैं। आप उनकी सोल को वही वैल्यू दे रहे हैं जो उनकी सोल डिज़र्व करती है। आपके दिल में उनके लिए प्यार है, इज़्ज़त है, सम्मान है। आपका उनके साथ रिश्ता मधुर कर रहे हैं। अब पुरानी सारी बातों को ख़त्म करके इस रिश्ते को HEAL कर रहे हैं। आत्मा से आत्मा का कनेक्शन अब बिल्कुल क्लियर है, साफ है। अब ना आपके मन में उनके लिए कोई बात है और ना उनके मन में कोई बात है। अब आप पूरी उम्मीद रखते हैं कि सारी चीज़ें क्लियर हैं, तो अब वो आपकी बातों को बहुत आराम से समझ सकते हैं। अब आपने आपकी आत्मा और उनकी आत्मा के बीच जो ये नफ़रत की दीवार थी, जो ये मिसअंडरस्टैंडिंग की दीवार थी, गुस्से की दीवार थी, इसको हटा चुके हैं आप। अब आप दोनों के बीच में बिल्कुल साफ सुथरी प्योर एनर्जी का फ्लो है। सब कुछ HEAL हो चुका है।
अब सामने वाले इंसान के साथ आप अपना रिलेशन चुके हैं।
ठीक कर
सामने वाले इंसान के आत्मा को आप thank you thank you thank you बोलिए और इस Meditation से बाहर आएंगे। अब हम ब्रीद इन ब्रीद आउट करके Meditation से बाहर आएंगे। Breathe in, breathe out, breathe in, breathe out, breathe in, breathe out. Now come back. Thank you.